मेथी बनाना एक बड़ा ही जंजट का काम है उसे बजार से लाओ, साफ करो, धो, उसके पत्ते अलग करो, उसे फिर कटिंग करो और फिर उससे बनाओ पराज आपके सब तक बहुती आसान और बड़िया तरीका मेथी साफ करने का और बनाने का शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को लाज तक देखें अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को भी फॉलो करें बाजार से आप छोटे पत्ते वाली या बड़े पत्ते वाले कोई भी मेथी ला सकते हैं सबसे पहले उसकी रसी को कट कर दें और इसकी जो डंडिया है उसे आप अलग कर लें क्योंकि वो यूसफुल नहीं होती है तोड़ी सी पगी होती है और उसे निकालने के बाद आप मेथी को बहुत ही असानी से साफ करके पत्ते निकाल सकते हैं अगर आपको सिर्फ पत्ते पत्ते की मेथी बनानी है डंडि बिल्कुल नहीं यूस करनी है तो यह बहुत ही असान तरीका है आप इस तरीके से कोई भी स्पैटूला ले लें और उसके अंदर आप डंडी डालके जब पीछे से खीचते हैं तो उसे पत्ते रह जाते हैं ऐसा करने से आपको बहुत सारा टाइम बचता है आप इसे बहुत ही असानी से निकाल पाते हैं वैसे एक और तरीका है जो मोटी वाली कंगी होती है उससे भी आप इसे इस तरीके से निकाल सकते हैं जादा पत्ते अगर आपको एक साथ करने हैं बस कंगी थोड़ी सी नई और साफ होनी चाहिए तो इस तरीके से पत्ते निकाल लें बहुत ही आसानी से, कोई लोग कट करते हैं, कोई-कोई लोग हातों से तोड़ लेते हैं, आप जैसे चाहें वैसे से कट कर सकते हैं, इसके साथ हम आलू यूज़ करेंगे, आलू और मेथी दोनों का कॉम्पिनेशन इतना बेस्ट है कि बहुत अच्छी लगती है, लेकिन किस किसी को बहुत टेस्टी मेथी बनानी नहीं आती है, लेकिन आज जो मैं तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, यह मेथी कभी फेल होई नहीं सकती, आप सभी को बहुत जादा पसंद आएगी, एक पैन में थोड़ा सा तेल, आप एक कडशी के करीब तेल यूज़ कर स तो यहां पर लसुन मैंने अच्छी कॉंटिटी में डाला है, अगर आप लसुन नहीं खाते हैं तो सिर्फ हींग डाल सकते हैं, लसुन के बाद मैंने डाल दिया है, थोड़ा सा अद्रग, लसुन की कलियांती करीब 10-12 एक इंच टुकड़ा अद्रग का था और 5-6 हरी मिर बहुत कम सी हो जाती है, अगर आपको थोड़ी जादा कॉंटेटी करनी है, तो आप इसमें एक प्यास या थोड़ा सा टमाटर कर सकते हैं, मैं अज कुछ भी आड नहीं कर रही हूं, जब सारी चीज़े ब्राउन हो जाती है, तब इसमें मैं डाल रही हूं आलू, और क्योंकि मेथी तो बहुत जल्दी पक जाती है, आलू को टाइम लगता है, तो आप कोशिश करें कि जब आलू मेथी बना रहे हैं, तो आलू के टुकडे बहुत जादा बड़े ना हो, अब आलू अगर आप पकाएंगे तो बहुत टाइम चले जाएगा, और बहुत क्योंकि मेथी को पकने में जितना टाइम लगता है, तो बचे आलू के टाइम में जो मेथी आसानी से पक जाएगी क्योंकि मेथी पकने में बहुत ही कम टाइम लगता है, अब 80% कूख हो गय है, आलू यहां पे डालेंगे आदा चमच हल्दी, अगर किसी भी चीज की मेजर कि अपको समझ में नहीं आया है, तो आप मुझे कमेंट करें, सभी की कमेंट का मैं जवाब जरूर देती हूं, अब इसे मिक्स करेंगे हल्दी को और इसके बाद में यहां पे हम मेथी आड करेंगे, मेथी बिल्कुल राए है, ड्राइ मेथी बहुत अच्छी बनती है, यह ज़ कि अपकर बना सकते हैं, तो अपको सिफ इसे पसंद है, जब लगाई है, यह तो थोड़ी सी मॉस्ट होता है उसमें जदा थोड़ी घीली कि ली होती है, लेकिन अगर आपको को बिल्कुल ड्राइ और रिस्पी पसंद तो बिल्न धंन के यह पे पकायें तो आपको जै तो अब थोड़ी थोड़ी कच्ची है इसे और पकाएंगे अगर आप धकन दे देते हैं तो जल्दी पक जाती है क्रिस्पी रखनी है तो आप इसे ओपन ही रखें चले थोड़ी देर हो चुकी अब इसे चेक आउट कर लेते हैं बहुत ही बढ़िया लग रही है थोड़ा सा अब मेथी की जैसी शकल आपको पसंद है जब तक वैसी नहीं आ जाती है तब तक आप इसे पकाते रहे हैं मुझे इस तरीके की ठीक लगती है अगर आपको और थोड़ी सी क्रिस्पी रखनी है तो आप थोड़ा टाइम दे सकते हैं अब सबसे लास में इसमें नमक और गर करेंगे नमक बाद में इसलिए क्योंकि शुरुआत में मेती देखने में बहुत जादा लग रहे थी अगर उस वक नमक डाल देते तो आसा लगता कि बहुत सारा नमक डालना पड़ता है लेकिन जब इस सिकुड जाती है तब हमें पता चलता है कि इसमें ज्यादा नमक की गरम मसाला में सिफ धनिया पॉडर जीरा पॉडर और काली मिच का पॉडर था अब इसे मिक्स कर लेंगे और क्रिस्पी करना है तो गैस पे रहने दे ऐसे इसलो में वरना आप इसे इसी तरीके से सर्फ करें कुष्भू बहुत बढ़ी आरी इस वर गर पे क्यूंकि बहुत जो की बहुत जादा बहतरीन बनते हैं तो ट्राइ करें जरूर ये मज़दार रेसिपी आलू मेती की अगर आपको मेरेसिपी पिसंदाई तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को वे सब्सक्राइब करें